Hello everyone, this is Preeti. स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल let's compete में। आज हम डिस्कस करेंगे ctet paper 1 mathematics में जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे थे number, उसका सेकंड पार्ट, जिसमें हम आज divisibility को डिस्कस करेंगे, जिसको विभाज्यता कहते हैं। मतलब किस अंक से कैसे चीज़ें डिवाइड होती हैं, तो क्या-क्या रूल्स अप्लाई होते हैं, वो हम आज डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट है, सीटेट में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आ-, आज बेसिकली ये बुक की पीडीएफ से ही मैं आपको ये पढ़ाऊँगी। चलिए देखो, दो से विभाज्यता मतलब दो से कोई number कब डिवाइड होगा। कोई भी संख्या दो से पूर्णतः विभाज्य तब होगी जब इकाई अंक पे 0, 2, 4, 6, 8 होगा। मतलब अगर उसका इकाई अंक दो से कटता है, किसी संख्या का इकाई अंक अगर दो से पूरी तरीके से कट जाता है तो वो number भी दो से डिवाइड होता है। सिंपल सी चीज़ है। जैसे कि अगर आप इस number को देखें 998, तो इसमें इकाई का अंक 8 है और 8 में 2 का पूरा भाग चला जाता है, ठीक है, दो चौक आठ, तो आपका इसका मतलब ये अंक जो है पूरी तरीके से दो से डिवाइड हो जाता है, ठीक। चलिए अगर तीन से विभाज्यता हम देखें, तीन से divisibility कैसे होगी, मतलब कोई भी number तीन से तब पूर्णतः विभक्त होगा जब उस संख्या के अंकों का योग तीन से पूर्णतः विभक्त होगा, ठीक है। ये तो बहुत सिंपल है, ये तो आप लोगों को पता ही होगा। जैसे 954 है, अगर आपसे पूछे कि 954 क्या तीन से कटता है, तो आपको क्या करना है, पहले nine plus five plus four करना है। देखो nine plus five plus four करो और ये जो number आया है 18, इसको फिर तीन से डिवाइड करो। अगर ये number तीन से डिवाइड हो जाता है, इसका मतलब वो number भी पूरा का पूरा तीन से डिवाइड होगा। मतलब इसमें क्या करना पड़ता है आपको, बेसिकली अंकों का योग अगर तीन से डिवाइड हो रहा है तो वो number भी तीन से डिवाइड होगा, ठीक है। चलिए देखो, वैसे तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये number किससे डिवाइड होगा या 11 से डिवाइड हो सकता है नहीं, एक एक तरीका तो यह है कि आप सारे number को डिवाइड करके देखो, पर उतना टाइम नहीं होता। इस वजह से ये divisibility अगर आपको पता होगी तो आप इजीली कर दोगे। और कई बार क्वेश्चन इस तरीके से पूछे जाते हैं कि 11 number से कौन से number कटेंगे, उसके लिए शर्तें नीचे लिखी गई होंगी आपकी, तो वो आपको इसलिए पता होना चाहिए, ठीक। छोटा सा टॉपिक है लेकिन ज़रूरी है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon button ताकि आपको हमारी वीडियो नोटिफिकेशंस मिलती रहें। एंड कमेंट करना ना भूलें बिल्कुल भी। चार से विभाज्यता, देखो चार से कोई number कब कटेगा, जब किसी संख्या के अंतिम दो अंकों से बनी संख्या चार से विभक्त हो अथवा किसी संख्या के अंतिम दो अंक जीरो हो तो वह संख्या चार से पूर्णतः विभक्त होगी। देखो चार से divisibility का जो नियम है वो सिर्फ आपको लास्ट के दो number देखते हैं। अगर लास्ट के दो number चार से कट जा रहे हैं पूरे पूरे, तो वो पूरा का पूरा number चार से कट जाएगा। अगर मैं इसी की बात करूँ number की, तो 4936 में सिर्फ आप लास्ट के दो डिजिट देखोगे, क्या इसमें चार का पहाड़ा जाता है, तो 36 चार से पूरी तरीके से कट जाता है। इसके लिए ये पूरा number भी चार से कट जाएगा। एक तो शर्त ये है, या फिर अगर किसी अंक के अंत में दो ज़ीरो लगे हों, ठीक है, या अंतिम दो अंक ज़ीरो हो तो वो संख्या चार से पूरी तरीके से कट जाती है। ये दोनों आप याद रखना, ठीक है, या तो लास्ट के दो नंबर चार से कटे या फिर ज़ीरो हो लास्ट में, लास्ट के दो नंबर में ज़ीरो हो तो वो संख्या भी चार से पूरी तरीके से कट जाएगी। पाँच से विभाज्यता देखो, पाँच का तो बहुत सिंपल है, पाँच से कोई नंबर तब कटेगा अगर उसकी जो अंतिम अंक है लास्ट का ज़ीरो हो या फिर फाइव हो, तो वो नंबर पूरी तरीके से पाँच से कट जाएगा, ठीक है। जैसे कि बारह, अगर इसी में देखूँ मैं बारह बाईस पाँच हमें दिया गया है तो ये नंबर पाँच से कट जाएगा क्योंकि इसके लास्ट में पाँच है, या तो ज़ीरो होना चाहिए और या तो पाँच होना चाहिए, ठीक। देखो छोटा सा टॉपिक है, इसको कम इंपॉर्टेंट मत मानना क्योंकि क्वेश्चन ऐसे पूछ लिए जाते हैं, कभी कई बार शर्तें पूछ ली जाती हैं कि भाई शर्तें बताइए कि ग्यारह ग्यारह नंबर से काटोगे तो कैसे काटोगे, सात से काटोगे तो कैसे, आठ से काटोगे तो कैसे, तब थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है। छः से विभाज्यता, यदि कोई अंक छः से पूर्णतः विभक्त तब होगा जब वह संख्या दो या तीन से पूर्णतः विभक्त हो। बहुत सिंपल है, अगर वो नंबर दो से और तीन से पूरी तरीके से कटता है, दोनों नंबरों से कटता है, तब वो छः से कटेगा, ये याद रखना। संख्या सात सौ चवालीस है तो इसको पहले दो से भी डिवाइड करके देखो पूरी तरीके से कट जाएगा, तीन से भी डिवाइड करके देखो पूरी तरीके से कट जाएगा। अगर ये दो से भी कटता है और तीन से भी कटता है तो छः से ज़रूर कटेगा, ऐसे याद रखना आप। तीन दूनी छः, तो कौन से दो नंबर हैं, एक तीन और एक दो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं, और यूपी टेट का एग्जाम भी आने वाला है, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये वीडियो। सात से विभाज्यता, कोई भी संख्या सात से तब विभाजित होगी, ये थोड़ा सा ट्रिकी है, ये देखना, ठीक है। सात का और ग्यारह का थोड़ा सा होता है, बाकी तो बहुत सिंपल है। सात से विभाज्यता, कोई भी संख्या सात से तब विभाजित होगी जब संख्या के अंतिम अंक को दोगुना करके शेष संख्या से घटाया जाए और प्राप्त शेषफल सात से भाज्य या ज़ीरो हो। मतलब देखो अभी आपको कुछ समझ नहीं आएगा, जब एग्जाम्पल देखोगे तब समझ में आएगा। चौबीस उनतीस ये आपका नंबर है, आपको चेक करना है कि ये सात से डिवाइड होता है या नहीं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, जो अंतिम दो अंक हैं, संख्या के अंतिम अंक को दोगुना करके शेष संख्या से घटाया जाए और प्राप्त शेषफल सात से भाज्य हो या ज़ीरो। देखो अंतिम दो अंक की गुणा आप कर दो, नौ दूनी अट्ठारह, ये आपको करना है। मतलब अंतिम अंक आपका नौ है और अंतिम अंक का दो गुना करना है, तो नौ दूनी अट्ठारह, नौ नौ मल्टीप्लाई बाई टू अट्ठारह। अंतिम अंक का आपने दो गुना कर दिया, उसको शेष नंबर से घटाना है। आपका शेष कितना बचा, चौबीस। चौबीस में से फिर आप अट्ठारह घटाओगे, सॉरी चौबीस नहीं बचा ना, थ्री टू फोर टू बचा ना है। अंतिम अंक आपका देखो नौ है ना इसमें, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपका number two four two nine है, सबसे पहले आप लास्ट का नंबर देखो, इसका दो गुना कर दो, नाइन इंटू टू एटीन, और अट्ठारह को ये जो बचे हुए नंबर से घटा दो, तो दो सौ बयालीस माइनस अट्ठारह करना है आपको, और फिर जो आंसर आएगा उसको सात से डिवाइड करना है। ये रहा दो सौ बयालीस बचा, दो सौ बयालीस माइनस अट्ठारह करके दो सौ चौबीस आ गया। फिर आप इस दो सौ चौबीस में अगर आप सात का भाग दोगे तो पूरी तरीके से कटना चाहिए, तब वो अंक सात से कटेगा। देखो सात से भाग दो, सात या इक्कीस बचा एक, सात दूनी चौदह, पूरी तरह से कट जा रहा है, ठीक है। तो ये नंबर भी सात से पूरी तरीके से कटेगा। अगर मैं बोलूँ, देखो इस पर इसने रिपीट करके दिखाया है, अगर आपसे पूछा जाए कि 224 क्या पूरी तरीके से कटेगा सात से, तो आप क्या रूल करेंगे कि जो लास्ट का नंबर है उसका दोगुना कर देंगे, चार का दोगुना कर दो, चार दूनी आठ, बचे हुए नंबर से घटा दो, बाईस माइनस आठ बराबर आपका बचा है चौदह। फिर इसका साथ में पहाड़ा पूरी तरीके से जाना चाहिए, सात दूनी चौदह पूरी तरीके से कट रहा है, इसका मतलब ये नंबर सात से डिवाइड होता है। आठ से विभाज्यता, जैसे चार से विभाज्यता आपने पढ़ी divisibility, सेम आठ से है, थोड़ा सा डिफरेंस है। जब किसी संख्या के अंतिम तीन अंक शून्य हो अथवा अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या आठ से विभक्त हो तो वह संख्या आठ से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। देखो जब हमने चार का पढ़ा था तो चार में हमने क्या करा था, या तो लास्ट के दो नंबर ज़ीरो हों या फिर लास्ट के दो नंबर चार से डिवाइड होते हों तो वो चार से डिवाइड हो जाएगी। अगर आठ की बात करें तो लास्ट के तीन नंबर या तो ज़ीरो हों या फिर जो लास्ट के तीन नंबर हैं वो आठ से पूरी तरीके से डिवाइड हो जाए तो वो संख्या आठ से डिवाइड हो जाएगी। जैसे कि चौदह आठ सौ बहत्तर, तो आपको सबसे क्या करना है, इसमें लास्ट के तीन अंक देखने हैं, आठ सौ बहत्तर, आठ सौ बहत्तर आठ से पूरी तरीके से कट जाती है तो इसका मतलब ये संख्या भी आठ से पूरी तरीके से कट जाएगी। नौ से विभाज्यता, कोई भी संख्या नौ से पूर्णतः विभक्त तब होगी जब उस संख्या के अंकों का योग नौ से विभक्त हो। जैसे तीन का था सेम बिल्कुल वैसा ही नौ का है, जैसे चार का था कुछ कुछ ऐसा ही आठ का है, तो ऐसे याद रखना। दो का आपको पता ही होगा, पाँच का भी I think आपको पता होना चाहिए, ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है। थोड़ा सा सात का थोड़ा सा ट्रिकी है, वो आप ध्यान रखना। अब नौ का क्या है, सीधे आप इनका जोड़ कर लो अंकों का, चार प्लस एक प्लस जीरो प्लस चार, तो आपका आया नौ। ये अगर अंकों का योग नौ से पूरी तरीके से डिवाइड हो जाता है तो ये नौ से पूरी तरीके से कट जाएगी संख्या भी। चलिए दस से विभाज्यता, कोई भी संख्या दस से पूर्णतः विभक्त तब होगी जब उस संख्या का अंतिम अंक ज़ीरो हो। अंतिम अंक ज़ीरो हो तभी दस से कटेगी, ये तो सिंपल है, बस याद रखना लास्ट में ज़ीरो होना चाहिए, दस से पूरी तरीके से कट जाएगी। संख्या दो छः पाँच चार ज़ीरो में अंतिम अंक ज़ीरो है, अतः संख्या दस से पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगी। चलिए ग्यारह से विभाज्यता, ये थोड़ा देखें। यदि किसी संख्या के विषम स्थानों पर स्थित अंकों के योग तथा सम स्थानों पर स्थित अंकों के योग का अंतर ज़ीरो हो या ग्यारह से विभाज्य हो तो वह संख्या ग्यारह से पूर्णतः विभक्त होगी। ग्यारह का इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जाता है एग्जाम में, ये कंडीशंस पूछी जाती हैं। तो क्या करना है आपको, अगर किसी संख्या के, जैसे ये आपके पास संख्या दी गई है, देखो one three five seven four, इसके संख्या के जो विषम अंक हैं उनके अंकों का योग माइनस सम सम जो स्थानों पर स्थित अंकों का योग का योग का जो अंतर है वो ज़ीरो होना चाहिए। जैसे कि इसमें आपका अगर पहले विषम में देखूं पहले तो क्या आएगा, विषम स्थानों पर अंकों का योग, पहला विषम स्थान one plus five plus four, विषम स्थान देखने, विषम संख्या ही नहीं देखनी, जैसे एक विषम हो गया, तीसरा स्थान विषम होता है, ठीक, और आपका कौन सा हो जाएगा चार पाँच, पांचवा स्थान विषम होगा। तो स्थान की मैंने बात करी इसलिए one five plus five plus four ये आएगा टेन। फिर आप देखोगे सम स्थानों पे जो यू जो नंबर्स हैं उनका योग, तो सम है आपका दूसरा स्थान ये, चौथा स्थान ये, हाँ यही है, तो सात प्लस तीन दस हो जाएगा, ठीक है। तो देखो, और फिर क्या करना है, इनका माइनस कर देना है, ten minus ten, okay ten minus ten करोगे, देखो टेन माइनस टेन, टेन इसका आ गया आ, मतलब विषम स्थानों के अंकों का योग और टेन आ गया सम स्थानों के अंकों का योग, इनका जो डिफरेंस है वो ज़ीरो है, तब ये नंबर ग्यारह से डिवाइड होगा। या फिर जो भी इसका जो डिफरेंस आएगा वो अगर ग्यारह से डिवाइड होता है तो वो नंबर भी ग्यारह से डिवाइड होगा। तो ये याद रखना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ग्यारह वाला थोड़ा सा ट्रिकी है, बाकी तो आप आई थिंक कर लोगे। तो अगर आपको कोई भी डिफ़िकल्टी है या आपको लगता है कि आपको कुछ समझ नहीं आ रहा तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, हम कोशिश करेंगे कि वो चीज़ आपकी क्लियर हो, या फिर जब लाइव सेशन में लूँगी तब हम डिस्कस करेंगे। तो मैथमेटिक्स का सिलेबस तो हम पूरा ही मैं डिस्कस करूँगी आपके साथ, तो चैनल के साथ बने रहें। और जल्दी ही अक्टूबर में जो है ईवीएस की सीरीज़ भी शुरू होगी। और बाकी आप इंग्लिश पेडागॉजी जो है चैनल से पढ़ते रहिए, प्लेलिस्ट में बना चुकी हूँ ऑलरेडी, और बाकी काफ़ी कुछ हम डिस्कस करेंगे इंग्लिश पेडागॉजी में भी। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।